हाय दोस्तों, नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, मैंने अपने एक ब्लॉग में आप लोग को बताया था कि मैं स्वयं सहायता समूह के बारे में आप लोग को जानकारी दूंगी। तो ये स्वयं सहायता समूह है क्या? स्वयं सहायता समूह, इसका मतलब ये होता है कि आप स्वयं की सहायता खुद करिए। अब खुद हम कैसे करेंगे? लोगों के दिमाग में आता है कि खुद हम अपनी सहायता कैसे करेंगे, तो मैं आपको बता रही हूँ। इसमें दस महिलाओं की एक टीम बनती है, तैयार होती है। उस टीम में तीन लोग पदाधिकारी होते हैं, अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष। बाकी सात लोग हो गए सदस्य, हो गया। तो उसमें क्या होता है, आप लोग सब लोग, दसों लोग सौ सौ रुपये मंथली जमा करेंगे। बैंक अकाउंट खुलेगा, डूडा ऑफिस से पूरा आपको कागज़ वागज़ सब मिलेगा और सरकारी चीज़ें हैं ये। तो कहीं किसी के मन में, बहुत सारे महिलाओं के मन में ये आता है कि मतलब ये कुछ गलत तो नहीं है या कुछ फ्रॉडी फ्रॉडी और गलत कुछ नहीं है। आप दसों लोग मिलके एक समूह बनाइएगा, तीन लोग पद पे होंगे, सात सदस्य होंगे। तो वहाँ पे, वहाँ से डूडा ऑफिस से फ़ोन आता है, फिर जो भी आपके पास के सरकारी बैंक है उसमें आपका अकाउंट खुलेगा, सौ सौ रुपये आप दसों लोग जमा करिएगा। तो दस लोगों ने सौ सौ रुपये जमा किए तो वो कितने हो गए, एक हज़ार रुपये। ठीक, एक साल तक आपको कंटिन्यू ऐसे ही सौ सौ रुपये जमा करना है, तो आपका हो जाता है कितना, दस हज़ार रुपया। अगर आप उस दस हज़ार रुपया को उठा करके कुछ किसी, जैसे दस लोग हैं, दसों लोगों में कुछ ना कुछ कला, कुछ ना कुछ हुनर तो होगा ही। तो आप लोग जो दसों लोग की एक टीम बनी है उसमें आप लोगों ने आपस में सहमति से, एक दूसरे के सपोर्ट से, सहमति से, विश्वास से, आप लोग अगर किसी के हाथ में कोई सिलाई का काम आता है, किसी को किसी को कुछ और कार्य आता है, कुछ बनाने ही आता है, तो उस दस हज़ार को निकाल करके आप कोई काम स्टार्ट कर सकते हैं। और जब एक साल तक आपने कंटिन्यू अच्छे से समूह को चलाया है, यानी कि सौ सौ रुपये जमा किया है, या बीच में अगर दसों में से किसी एक पर्सन को हज़ार दो हज़ार की भी ज़रूरत होती है तो हम उसमें से निकाल के दे सकते हैं। इसीलिए इसमें जो समूह बनता है ना, उसमें सब विश्वास पात्र होनी चाहिए कि विश्वास करे और जो ले पैसा वो लौटाए भी। तो वो दो हज़ार लेके अपना कोई काम कर सकती है, ऐसे किसी से मांगेगा तो कोई क्यों देगा, देगा भी तो ले लेगा। तो एक तो ये भी फ़ायदा हो गया। दूसरा चीज़, आपने अपना समूह अच्छे से चलाया दस महीने तक, फिर सरकार द्वारा आपके अकाउंट में दस हज़ार रुपये अनुदान आता है। अनुदान समझ रहे आपका देखते हैं कि मतलब सरकार को पता रहता है कि आप अच्छे से समूह चला रहे हैं, आप अपना पैसा समय पे जमा कर रहे हैं तो आपको दस हज़ार का अनुदान आता है। उस अनुदान से भी आप कोई काम शुरू कर सकते हैं। तो ये है समूह और ऐसे समूह का काम आज हमारे देश में बहुत तेज़ी से हो रहा है। मैं भी समूह से जुड़ी हूँ, मेरे समूह का नाम है श्री अन्नपूर्णा स्वयं सहायता समूह। उनकी, हमारे ग्रुप की जो अध्यक्ष है उनका नाम है रूपाली डे। मैं सचिव हूँ अंजू गुप्ता और मेरे नीचे है मेरी फ्रेंड, आप लोगों ने देखा होगा कि उसका नाम है सुप्रिया भट्टाचार्य, वो कोषाध्यक्ष है और सात लोग सदस्य हैं। तो हम लोग भी चला रहे हैं अच्छे से। हम लोग के अकाउंट में भी दस हज़ार आया था और वो दस हज़ार एक मतलब हम लोग को ज़रूरत था तो हम लोगों ने निकाल के उसको यूज़ भी किया। और अदर दसों में से किसी को चाहिए भी होता है तो हम लोग मतलब आपसी सहमति से उसकी हेल्प करते हैं। तो ये है स्वयं सहायता समूह का मतलब। आप लोग समूह बना सकते हैं, आप लोग समूह से जुड़ सकते हैं। और बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल होता है कि हम काहे करी। आजकल देखिए ना, मतलब हर मोहल्ले गली में बैंक के द्वारा क्या होता है, कर्मचारी होते हैं, बैंक के लोग जुड़े रहते हैं और वो लोग क्या करते हैं, मोहल्ले से लेके चार पांच लोगों को इकट्ठा करते हैं और एक ग्रुप बनता है, समूह का लोन बांटते हैं वो लोग। तो वो लोगों का ब्याज मालूम है आप लोगों को कितना होता है? बहुत ज़्यादा ब्याज होता है। और हम लोगों का इसमें स्वयं सहायता समूह में महीना दो परसेंट। अगर आपको कभी कुछ कार्य करना है तो लोन के लिए आप प्रोवाइड मतलब सरकार से अपील करती हैं तो आपको प्रोवाइड कराएगी सरकार, तो महीने का दो परसेंट ब्याज लगता है। सोचिए दो परसेंट और कहाँ दस बारह पंद्रह परसेंट। यहाँ तक कि मार्केट में तो जो लोग बिजनेस कर रहे हैं इस समय तो कईयों ने ले रखा बीस परसेंट पे ब्याज ले रखा है। बताइए, सोचने वाली बात है। और हम लोग आम लोग हैं दोस्तों, हम लोग इतना नहीं दे पाएंगे। तो इसका ये भी फ़ायदा है कि सरकार से आपको लोन मिल जाता है, आप काम करिए, अपना मंथली का अच्छे से भरिए तो आपका और अच्छा मतलब रिकॉर्ड बनेगा। <clears throat> लेकिन यही सबसे बड़ी चीज़ देखिए यही है कि आप जो दस लोगों की टीम बनाइएगा ना, सबसे पहले दोस्तों ये ज़रूर पूछ लीजिएगा कि विश्वास होना चाहिए। देखिए सौ रुपये महीने में आप जमा कर रहे हैं, बड़ी बात नहीं है। सौ रुपये एक दिन का खर्च हो जाता है। बच्चे कुछ खाने चलते हैं ना, कुछ खा पी के उड़ा देते हैं हम लोग, हम लोगों से ही खर्च हो जाता है सौ रुपये मंथली, सौ रुपये कोई बड़ी बात नहीं है। तो बहुत ज़्यादा लोगों का एक्सक्यूज़ होता है, अरे हम क्यों दे, हम जैसे हम ही लोगों की ग्रुप में ले लीजिए ना, हम लोगों ने इतने विश्वास के साथ बनाया था, थोड़ा सा हम लोग का डिसबैलेंस इसीलिए हो गया कि हमारे समूह में जो और महिलाएं थी ना, उनको तुरंत काम चाहिए था।
अब तुरंत काम तो नहीं मिलेगा ना इससे, आप रहिए थोड़ा दिन एक्टिव। देखिए सब्र का फल मीठा होता है, आप एक्टिव रहिए, अपना समूह अच्छे से चलाइए, पैसा जमा करिए, तो उसके बाद कोई आता है इस तरह का कार्य तो वो भी मिलेगा। जैसे झंडे का काम आया था पिछले साल, तो बहुत सी महिलाओं को गांव में मिला है कि झंडा सिली है वो। हमारे समूह में दो चार बहनें हमारी ऐसी निकली कि उनका सब्र टूट गया, तो थोड़ा सा हम लोग का समूह मतलब अच्छा तो चल रहा है, हम लोगों ने संभाल लिया है, लेकिन उन लोगों की सोच के कारण थोड़ी सी सोच के तकलीफ होती है। बताइए दोस्तों, सौ रुपये तो कुछ नहीं होता और आपका सारा लीगल है डॉक्यूमेंट्स। हमने यहाँ तक कहा था उन लोगों को अगर आप लोग को विश्वास नहीं है, आप लोगों ने जितने दिन तक पैसा जमा किया है आपका पैसा वापस कर देते हैं। हम लोगों ने वही किया। उन लोगों ने दो तीन चार महीने शायद जमा किया होगा, दो तीन महिलाएं थी तो हमने उनका पैसा दे दिया चार सौ रुपये, उन्हें समूह से निकाल दिया। अब नए लोग जो समझ रहे हैं चीज़ों को, वो जुड़ने के लिए बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, तो उनको हमने ऐड कर लिया है। मैम ने बताया था सारा प्रोसेस, तो मैम के कहने पे हमने सारा उनको जैसे जैसे मैम बताई थी वैसे वैसे किया है। <coughs> सॉरी दोस्तों, मुझे खांसी हो रखी है ना, बीच बीच में दिक्कत हो जा रही है, बोल रही हूँ तो गला सूख रहा है, तो उसकी वजह से ही थोड़ा सा दिक्कत हो गया। हमारी मैम है डूडा ऑफिस की, श्वेता राय मैम, मैम बहुत अच्छी हैं, बहुत सपोर्ट की हैं हम लोगों का, और उनके विचार मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, एकदम खुल के बात करती हैं। तो यही है हमारा समूह। तो आप लोग मेरे ब्लॉग के द्वारा आप लोग समूह को समझिए और इससे जुड़िए, आगे चल के आप लोग को लाभ ही लाभ होगा। दस उंगली जब मिल जाती है ना तो एक ये हाथ बन जाता है। अगर इससे एक चीज़ पकड़े तो उतनी पकड़ नहीं आएगी जितने कि दोनों हाथों की दसों उंगलियों का यूज़ करके हम दोनों हाथ से बलपूर्वक करेंगे ना, तो उस काम को अच्छे से होगा। तो वही है, दस लोगों को मिलने पे एक समूह तैयार होता है। आप लोग भी समूह बनाइए। अगर आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई दिक्कत आती है, कुछ पूछना हो, आप लोग मेरे से पूछ सकते हैं। और मेरे से ना तो आप लोग स्वयं सहायता समूह हर लोगों के क्षेत्र के आसपास डूडा ऑफिस होगा, वहाँ कार्यालय जाइए, आप लोग स्वयं पता कर लीजिए समूह। और बस यही कहना था, आप लोग भी जुड़िए, आप लोग भी समूह बनाइए, आप लोग भी आगे बढ़िए, आत्मनिर्भर बनिए। जैसे हमारे मोदी जी कहते हैं आत्मनिर्भर भारत, तो पढ़ेगा इंडिया तभी बढ़ेगा इंडिया। और जब हम लोग स्वयं अपने पैरों पे खड़े होंगे तभी ना हम लोग अपने बच्चों की मदद करेंगे। बच्चों को कई सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है जिसके लिए कि हम लोग के पास आर्थिक स्थिति हम लोगों की उस तरह नहीं होती, बच्चों की हेल्प हम लोग चाह के भी नहीं कर पाते हैं। तो अब वो समय नहीं रहा दोस्तों, अब आप लोग जागो और अपने पैरों पे खड़े हो और स्वयं सहायता समूह ग्रुप बनाइए, सेल्फ हेल्प ग्रुप, इसको ये भी बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं सेल्फ हेल्प ग्रुप। तो आप लोग इससे जुड़िए, समझिए, जानिए।